शिवपूरी जील अस्पिताल में विगत दिनों शिवपूरी एक्ता फाउंडेशन की और से जील अस्पिताल में रक्तदान शिवीर का आयोजन किया जहां पर कई रक्तव वीरो द्वारा 20 यूनिट रक्तदान किया जिसका शिवपूरी एक्ता फाउंडेशन ने रक्तव वी ये इस तरह के आयोजन जो है रक्तदान शिवर जो है समय समय पर क्या होते रहना चाहिए और हम देखते हैं जलाचे कि सालाई के अंदर लोग जरूरत बंद कितने लोग घुमते रहते हैं बलड के लिए तो हम सभी संस्थाओं से अपील करना चाहेंगे जो भी शूपरी में काम कर रही हैं जो भी अंजियूज हैं कि वो हर महीने कम से कम एक एक बलड डॉनेशन केम्प लगाएं इससे क्या है हस्पिटल की भी मदद होगी और काफी लोगों की इससे मदद होगी देखा जा तो कुटा में कुटा में एक अल्फला नाम का एक ब्रेटोरी से केम्प चलता रहा है बहुत बड़ा है जी तो उसे मुद्धी बोली का रहा तो जी बिल्कुल हमारी कोशिश है पूरी और हम उनसे भी संपर करेंगे अगर उनके सायोगी की तोर पर भी अगर देखिए कि सीवपरी एक ताफानेशन की ओड़ से एक बिल्ट डोनेशन केंप लगाया गया था इचलाचिक सालहे में तो उसमें तकरीबन 20 यूनिट बिल्लट डोनेट किया गया था और जो भी हमारे जो वालंटियर थे उननकी जानिव से जो बिल्लट डोनेट किया गया दो आज उनके लिए कमेटी की ओर से सम्मानित किया गया जिसके रूप में उनके लिए एक सेडिफिकेट दिया गया एक सिल्ड दी गई है तो केमल इस बात के लिए के जिल लोगोंने बिलट डॉनएट किया है वो आने वाले समय में भी बिलट डॉनेट करते रहें उनके होसला अफजाई के लिए डॉनेट किया गया जी देखिए खास तोर से यह जो आयोजन था वो एक सीपरी एक्टा फांडेशन की ओर से था लेकिन सीपरी में हमने देखा है कि और भी संस्ता है जो बेलट डॉनेट समय समय पर करती रहती है जला चिकरसाले को बिलट की हमें सहावे सकता रहती है और हम इस फांडेशन की माद्यम से शीपरी वासियों पर यही कहना चाहेंगे खास्तोर से समान समारों में जो भी हमारे वॉलिंटियर थे उनके लिए हमने सर्टिफिकेट दिया सील्ड दी और उनके माल एर पढ़कर हमने स्वागत किया हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले